Uterine malformation, ये short notes on uterine malformations आती है। It's not very common but still it is a common one. Okay, ये important question है, ये five marks में most probably आते हैं। Okay, Uh, before getting into details, let me know about how this uterine malformation occurs. So उसके पहले हम लोग को तो anatomy पता होना चाहिए ना। So let me talk about same कहानी, nine months of pregnancy है ना। Nine months of pregnancy हम लोग इसमें forty weeks of gestation में divide किया जाता है, चालीस सप्ताह है है ना gestational age। तो उसमें जो फर्स्ट टू वीक्स होता है वो ओवुलेटरी पीरियड कहते हैं। ओवुलेटरी मतलब वहीं पर ओवुलेशन की जो ओवम है, स्पर्म है, वो दोनों जाइगोट बनेगा, चलते जाएगा चलते जाएगा, डिवाइड होते रहेगा, नो मच सिग्निफिकेंस। उसके बाद you have eight weeks होती है वो एम्ब्रियो एम्ब्रियोजेनेसिस। एम्ब्रियोजेनेसिस मतलब उस समय में जो फीटल ऑर्गन्स होती है, राइट, uh, जैसे आईज है, नोज है, and the specially the vital organs, heart है, लंग्स है, इस प्रकार की सभी कुछ उसी समय में बनती है। And finally it goes to the forty weeks का आसपास तक ये पूरी पूरी उसको क्या कहते हैं बच्चों को, जो फीटस फॉर्मेशन डेवलपमेंट होती है। You can't call it as a baby, baby वगैरह नहीं कॉल करना है, you have to call it as fetus only, right. So ये यूट्राइन मैलफॉर्मेशंस कहाँ पर होती है? This eight weeks का जो एम्ब्रियोजेनेसिस का जो पीरियड होता है उसी समय में पूरा पूरा जेनिटल ऑर्गन्स से लेकर मेन वाइटल ऑर्गन्स पूरा बन जाते हैं। So what exceptional is nothing, right. So यहाँ पर पूरा जेनिटल ऑर्गन्स बन जाते हैं। Okay, let me know about something called as a mullerian duct. Mullerian duct को तो दूसरा is it is also called as a paramesonephric duct. Okay, let me uh, define this. Para means it is around. Around what? Mesonephric duct के आसपास में. Nephric means something renal, right? This is around. So वहीं पर आसपास में ये paramesonephric duct बनती है, that is called as a mullerian duct. A mullerian duct से ही fallopian tube की fallopian tube, ovary, uterus, ये सब कुछ वहीं से ही बनती है, right? And it is present only in female, right? Suppose वो नहीं है तो वो मेल होता है, क्योंकि मेल में क्या होता है, जो टेस्टोस्टेरोन जो हार्मोन होता है, टेस्टोस्टेरोन जो हार्मोन होती है, इस हार्मोन के ऊपर उसके दबाव पड़ जाती है और वो डिसअपियर हो जाते हैं। एंड जो testosterone means male reproductive system कहाँ से, जो प्रोस्टेट ग्लैंड से वो थोड़ा बहुत हार्मोन्स लेने के बाद वो this one mullerian duct will be disappeared.
Okay, stages of paramesonephric duct ये कहाँ से बनती है? सबसे पहले जो सीलोमिक एपिथेलियम होते हैं, देखो सीधा है, है ना, यहाँ पर थोड़ा सा इनवैजिनेशन होता है, थोड़ा सा इनवर्ड है, तो ये पूरा पूरा इनवर्ड बनने के बाद then it forms cloaca. So uh, what is cloaca is? Cloaca means is nothing but is a point of common chamber. ये क्या होता है? ये पॉइंट ऑफ कॉमन चैम्बर है। जब शुरुआत में जब डिविजन्स होती है वो समय में यहीं से ही डिवाइड होके अलग अलग अपना अपना डिपार्टमेंट ले लेगा। तो यहाँ पर आपको डाइजेस्टिव सिस्टम भी यहीं से शुरुआत होती है और यूरिनरी सिस्टम और रीनल सिस्टम जो भी कहते हैं ना, तो वो पूरा भी यहीं से शुरुआत होती है और रिप्रोडक्टिव सिस्टम भी यहीं से स्टार्टिंग। ये तो स्टार्टिंग पॉइंट है क्लोआका, राइट। यहाँ से धीरे धीरे डिवाइड होके वो देखो मीसोनेफ्रिक डक्ट बनती है, ये बाद में ये गायब हो जाएगा, डिसअपियर हो जाएगा and then it starts the paramesonephric duct. ये देखो पांच सप्ताह का आसपास में जो यूरोजेनिटल रिज बनती है, uro means it is urinary, genital माना it is like a female genital reproductive organs, right. So वो रिज बनती है मोस्टली जो लैटरल सरफेस आसपास में वहां पर वो डिवाइड होके उसको फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम बना देता है। सो, जब ये स्टार्टिंग पे होता है, सो what happens is, ये देखो, this is होता है paramesonephric duct, otherwise called as a mullerian duct. ये देखो ये वाला, राइट। सो यहाँ से ये पूरा पूरा ये mullerian duct है। So what happens is division होता है, सी आधा डिविजन, ये ऊपर के जो पार्ट है उसको बोलते हैं क्रेनियल। क्रेनियल मतलब सिर से एक अलग ही डिविजन, ऊपर ऊपर अलग ही डिविजन होके वो जाएगा, और नीचे जो कॉडल है जो नीचे जाएगा, राइट, इसको टेल भी कहता है, ये पूंछ का जो साइड पे जाता है, राइट। सो ये क्रेनियल में अलग डिविजन जाती है, ये कॉडल में अलग डिविजन जाती है। जो क्रेनियल का साइड में जब चलते रहता है तो वो यहाँ पर धीरे धीरे वो क्या बनेगा, it forms a fallopian tube, uterus and upper part of the vagina, vault भी कहते हैं। Upper part of vagina is also called as a vault, right. Okay, so as I told you, यहाँ पर हम इसको डिवाइड कर रहे हैं। डिवाइड करते समय में क्रेनियल में वो डेवलप हो गया तो फेलोपियन ट्यूब है, बट कॉडल में, कॉडल कॉडल मतलब जो पूंछ का साइड में क्या होता है, let me have a look at this. See, so this is a caudal. यहाँ पर ये दो मीसोनेफ्रिक डक्ट ये दोनों फ्यूज होके यहाँ पर क्या बनती है, uterovaginal primordium. Utero means it is uterus, vagina means this thing and primordium is बनता है। वो धीरे धीरे यहाँ पर जो वेजिनल प्लेट के साथ यूरोजेनिटल साइनस बनती है। Sinus means it's something where it is going to be collected together. So यहाँ पर यूरोजेनिटल साइनस ये काम करेगा, एट the same time यहाँ पर सेप्टम धीरे धीरे वो पूरा खाली होके यहाँ पर उसको स्पेस कैविटी बना देगा।
Okay, सो यहाँ से क्या होगा, ये पूरा तो क्रेनियल साइड में डिवाइड होके आ गया, ये तो कॉडल साइड में ये साइनोवेजनल बल्ब बनती है। साइनोवेजनल बल्ब यहाँ पर इसको जो वेजनल प्लेट भी कहते हैं, इसको रिजिड सॉलिड बना देते हैं और धीरे धीरे कैनोलाइजेशन मीन्स कैनाल, कैनाल में ना जो आ, पानी चलता है ना, तो what is that canal, right, रास्ता बना देता है, पैसेज बना देता है। So that's what dorsal, dorsal means anterior part में ये सब कुछ बनती है क्लोअका का जो साइड पे। और look at this one, see this is धीरे धीरे ये पूरा यूट्राइन कैनाल बन गया है। And look at this one, bladder is different and यहाँ से बिट कनेक्टेड, और धीरे धीरे यहाँ पर ये डिवाइड होके होके साइनोवेजनल बल्ब्स बन रहे हैं। So what is this one, look at this one, this is the way sinovaginal bulb बनता है। आखिरी में ये बन गया, ये पूरा पूरा जो क्रेनियल डिवीजन में ये पूरा बनने के बाद ये वेजनल प्लेट जो नीचे ये सॉलिड में ये बन जाती है। फाइनली कैनालाइजेशन बनता है। कभी कभी इनकेस ये बनते समय में कुछ गड़बड़ हो गया है तब यूट्राइन मैलफॉर्मेशंस होगी। So let me start about the uterine malformations. ये American fertility society, fertility society means like cops related, right? Okay, इसकी क्लासिफिकेशन ऑफ मुलेरियन अनोमलीज के बारे में दिया गया था नाइनटीन एटी एट पे। एक्चुअली क्या है, इसमें उसको सेवन क्लासेस दिया गया। कितना? क्लास सेवन क्लासेस दिया गया। बट प्रॉब्लम ये है इसमें कुछ side lateral, I mean this is seen only commonly दिया गया है, जनरली दिया गया, बट बाद बाद में वो लोग को कुछ फील हुआ होगा, हाँ इसमें फेलोपियन ट्यूब के बारे में नहीं दिया, यूरिनरी के बारे में नहीं दिया, तो इसलिए वो लोग मॉडिफाइड भी बनाया। So when are you going to write your exam का जो uh, इसमें नोट्स बनाते समय में, so make sure this uterine malformations की इसको थोड़ा से uh, this is the main one you are supposed to write, and then you have you include that classification also. It doesn't mean that you need to put everything in detail. Okay, so Mullerian anomalies में first वाला जो है Mullerian agenesis. Let me explain it थोड़ा थोड़ा करके so that you will be able to understand even the medical terminologies too. Mullerian मतलब mullerian duct हो गया, A यहाँ पर J का मतलब it is a complete absence, absence कहता है। Okay, what is that absence? Genesis का मीनिंग फॉर्मेशन, मतलब क्रिएशन, फॉर्मेशन जो नया बनती है, डेवलपमेंट जो भी है। एजेनेसिस मतलब mullerian duct यहाँ पर बनी नहीं है। Okay, number one. Number two, बन भी गया है, यहाँ पर दो हाइपोप्लेशिया होता है। So what is hypo means कम होती है, plasia means it is multiplication, जो ग्रोथ होती है ग्रोथ ये कम हो जाता है, क्योंकि जाइगोट बनते समय से वो मल्टीप्लाई होते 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 वो बढ़ना चाहिए, राइट। सो यहाँ पर वो कम हो जाता है। कौन? Mullerian duct.
So this is what absence of uterus, oviduct, vagina. Okay, I told you this is agenesis means it is absence, complete absence of uterus भी नहीं है। Oviduct को क्या बोलते हैं, इसको fallopian tube भी कहते हैं, fallopian tube, otherwise you call it as uh, uterine tube also. So then go, don't get confused, uterine tube, so सब same है। And vagina, okay, absence of uterus, oviduct and vagina, this is the Mullerian agenesis के बारे में बता रहा है। It's why, because इसमें एक ना बहुत mullerian duct दोनों में इसमें गायब है। So the main chief complaint क्या आएगा, पेशेंट बोलेगा primary amenorrhoea. I have seen siblings, मतलब दो बहन थे वहां पर, they came around fifty five years तक मैंने उन लोगों को देखा काम करते हुए, I was young, तो उस समय में उन लोग को प्राइमरी एमेनोरिया था, they never had it at all because Mullerian agenesis हो सकता है। And agenesis of upper vagina और सर्विक्स, ओके, हो सकता है upper vagina. What is this upper vagina? I told you this vault, vault भी कहता है इसको, ओके, वेजाइनल वॉल्ट भी कहता है। ये सर्विक्स, यहाँ पर भी कभी कभी ये कैनालाइज रिकैनालाइजेशन, यहाँ पर रास्ता नहीं बनाते समय में क्या होता है, ये रास्ता नहीं बनेगा तो जब मेंसेस का समय आ गया, मतलब प्यूबर्टी समय, मतलब तेरह और चौदह साल में उनका एमसी शुरू हो जाती है, तो समय में क्या होगा, everyone knows right, this is endometrium की जो भाग है उसी से ही शेडिंग होता है, मतलब एंडोमेट्रियम का भाग वो पूरा अलग होके वो नीचे गिरता है, that is called as a menses, right. So वहां पर क्या होगा, जब तेरह चौदह साल में ये ब्लीडिंग होने लगेगा, ये पूरा ब्लीडिंग होके यहीं पर रुक जाएगा, क्योंकि वो रास्ता है ही नहीं बाहर आने के लिए। So that is why they form hematometra. Metra means metrium, मतलब एंडोमेट्रियम में अंदर ही पड़ गया है, वहां पर ब्लीडिंग हो रहा। So this will be Uh, occurring when agenesis of upper vagina or cervix occurs. Second जो classification है unicornuate uterus. Uni मतलब it is single, cornua means it is nothing but uh, this is horn भी कहते हैं। Horn किसको कहते हैं, जैसे uterus है, right, this is a uterus and this is a fallopian tube, alright. ये जो जहां पर जो point है, this point of contact is called as, okay, the point where fallopian tube and fallopian tube and uterus meet. So this is called as cornua of the uterus. So यहीं पर एक ही हॉर्न होगा, दूसरा वाला तो पता नहीं गायब हो गया होगा, तो एक ही होगा, तो इसीलिए it is unicornuate uterus. So let me see the Uterus with one horn or a single horned uterus due to the failure of development of one mullerian duct. So look at this. So as I told you, this is a mullerian duct. इसमें दो होना चाहिए, है ना, एक लेफ्ट है एक राइट होना चाहिए, बस एक गायब हो गया है. So this प्रकार के हो सकता है. This is a normal one. It has two cornua. और यहाँ पर देखो, एक कम्युनिकेटिंग का मतलब है यहाँ पर तो कम्युनिकेट हो रहा है. Why this one is important? It is very important because यहाँ से जो ओवरी होती है, यहाँ से स्पर्म निकल के आती है, यही रास्ता है ना, यहाँ पर आके इम्प्लांटेशन होती है. सो what happens is, इस प्रकार की एक में हो ही नहीं रहे तो, तो प्रॉब्लम हो सकता है ना कंसीव करने में. So this is a communicating, is a communicating I mean this thing cornuate, and here is non communicating का मतलब this is called as a unicornuate, मतलब सिंगल हॉर्न है. देखो यहाँ से ये कम्युनिकेट है ही नहीं, अलग ही हो गया. So that is what is called as a unicornuate. There is no cavity at all here. यहाँ पर तो कम से कम फेलोपियन ट्यूब दिखाई दे रहा है, यहाँ पर तो बिल्कुल दिखाई भी नहीं दे रहा है. And there is a cavity is also very very less, and here there is no horn at all. This is unicornuate uterus. And class three में क्या है, डाइडेल्फिस. डाई का मतलब it is double, okay, double और टू जो भी हो. डेल्फिस का मतलब it is womb, मतलब दो यूट्रस हो सकता है. So Didephys uterus means a double uterus, double cervix and vagina due to the complete lack of fusion of mullerian ducts. Look at this one. Normal में तो सिंगल होना चाहिए, है ना. सो यूट्रस तो सिंगल है, बट यहाँ पर दो दो, एक इधर है एक इधर है. ये देखो एक सर्विक्स इधर है एक सर्विक्स इधर है, वेजाइना भी दो दो. So didelphys uterus, as I told you, it is double womb. So didelphys uterus. So actually pregnancy करते समय में क्या होगा, यहाँ पर जगह बनेगा नहीं, प्रोबेबली वो ज्यादा से अबॉर्शन होने का चांसेस होता है. Okay, class four is a bicornuate uterus. So bi means it is two, right? ये टू कॉर्नुएट है, मतलब कॉर्नुआ है. So let me have a look at this one. Depending on the fusion of the muscles walls, it is further divided into uterus bicornis bicollis, means two uterine cavities with a double cervix with or without vaginal septum. So bicornis means it is two uterine cavities. Okay, and bicollis is uh, probably a double cervix, right? Meaning samajh aaya hoga, right? So bicornis is uterine cavities hai aur uh, collis means it is related to the cervix. So another one is called as a, a bicornis unicollis likha hai, उसमें क्या है, एक ही है. So unicollis means it is a single cervix, but यहाँ पर it is double cornua. Okay, so here it is called as a complete or partial.
Okay, I mean it is like a part. Okay, so this is uterus bicornis unicollis कहता है। So bicornuate uterus का मीनिंग क्या है? It is bicornis means it is two uterine cavities and bicollis is is double cervix. Suppose वो cervix single भी हो सकता है, that is called as a bicornuate uterus. So uh, usually H S G कहते हैं। This is a common procedure. Students हमेशा मेरे पास आते हैं, पूछते हैं मैम इनफर्टिलिटी हो रहा है तो क्या करना है। सो infertility हो रहा है तो एच एस जी मतलब हिस्ट्रोसाल्पिंजोग्राफी कहते हैं। तो इसमें क्या करेगा, I take a class on this later on and then I will give you a link in the description box, उसके बाद में देख सकते हैं। तो ये एक्चुअली uh, ये एक इंजेक्शन डालेगा, it is a contrast डालने के बाद वो रास्ता वो चलते समय में वो क्या किया, एक्सरे के अंडर में वो पेशेंट को लेटा देगा। उसके बाद एक कैथेटर डाल के उसको पुश करेगा। पुश करते समय में वो फ्लो कहाँ जा रहा है, क्या जा रहा है, कहाँ से ब्लॉक है फेलोपियन ट्यूब में, ये जा रही है नहीं जा रही है, वो पता करने के लिए वो करता है। So this will be bicornuate uterus can be found. I mean every uterine malformations can be found by that one. So class five is a septate. Septate का मतलब क्या है? पार्टीशन कहता है। पार्टीशन मतलब डिवाइड, डिवीजन होता है ना। तो यूट्रस दो भाग में उसको डिवाइड किया जाता है। सो, यहाँ पर परसिस्टेंट सेप्टम बनते हैं। परसिस्टेंस का मीनिंग क्या है? देखो, two mullerian ducts fused together, it is जुड़ गया, मतलब दोनों जुड़ गया है, इसलिए प्रॉब्लम इस प्रकार के आ रहा है, अलग अलग नहीं हो पा रहे थे। सो, यहाँ पर सेप्टम बन गया था। तो सेप्टम का मतलब देखो बीच में एक ये होता है, ये पार्शियल हो गया, ये पूरी पूरी अलग ही हो गया है ना। So this is not a didelphys. Septum means it is a septum means something a break in between. So this is septate uterus. And class six होता है आर्कुवेट यूट्रस। आर्कुवेट का मीनिंग क्या होता है? It is बाउ, धनुष होता है ना, धनुष, धनुष के जैसे दिखाई देगा। लुक एट this one, ये धनुष के जैसे दिखाई दे रहा है। Actually this is a normal one, इस प्रकार की फंडस होना चाहिए, बट यहाँ पर हार्ट शेप में होता है। Okay, this fundus concave shape में होता है। सो, क्या होगा, बच्चा बढ़ते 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 बढ़ नहीं पाएगा, तो बच्चा यहाँ पर गिरने का चांसेस होता है। सो, रुकता नहीं है, स्पॉन्टेनियस अबॉर्शन होने का चांसेस होते हैं। This is an arcuate uterus. Okay, the last division of this one is like class seven पे है diethylstilbestrol, D E S related abnormality कहते हैं। So what is this D E S, पहले उसको पता करेंगे। ओके, यूजुअली क्या होता है जो um, where's my cursor is, okay here it is. जो फर्स्ट और जो सेकेंड ट्राइमेस्टर पे पेशेंट आ रहा है, मिसकैरेज को करने के लिए आ रहे हैं, तो डॉक्टर्स लोग वहां पर उसको दवाई दे देते हैं, चलो इसको खा लो, नहीं तो प्री टर्म डिलीवरी करना पड़ता है क्योंकि पेशेंट को बी पी वगैरह बढ़ गया होगा, तो इसीलिए देने के लिए भी इसको pre term delivery. Pre term का मीनिंग क्या होता है? टर्म मतलब थर्टी सेवन वीक्स के बाद, बट उसके पहले जो होता है इसका pre term delivery. So pre term delivery पहले ही उसको I means less than thirty seven weeks से पहले उसको डिलीवरी करना वो भी होता है। Uh, नहीं तो प्रेगनेंसी कंटिन्यू नहीं करना, that is what miscarriages. So इस प्रकार की सिचुएशंस में ये डीईएस टैबलेट दिया जाता है। इवन एक्टोपिक प्रेगनेंसी भी एक, ये भी एक इंडिकेशन है। ओके, एक्टोपिक प्रेगनेंसी इस समय में क्या करते हैं डॉक्टर ने, क्या करता है स्पेशली इन नाइनटीन फोर्टीज पे और सेवेंटी वन पे ये ने क्या किया था, uh, ये लोग उस समय में ज्यादा तरह से ये डीईएस टैबलेट उसको प्रिस्क्राइब करते थे डॉक्टर्स लोग, क्योंकि ये प्रेगनेंसी को अबॉर्ट करने के लिए। बट कभी कभी क्या हो जाता है, वो उस दवाई की असर पड़ जाती है बच्चे के ऊपर और बच्चे कभी कभी अबॉर्शन नहीं हो रहे हैं, बढ़ गया है, तो उस समय उस समय में यही प्रॉब्लम होगा। There are many problems with the D E S actually. This is actually a artificial what is that, synthetic hormone, estrogen hormone है, फीमेल हार्मोन है, तो वो दिया जाता है वो तुरंत, क्योंकि ईस्ट्रोजन क्या करेगा, ईस्ट्रोजन के मेन काम है कंट्रैक्ट करके उसको तुरंत उसको बाहर निकाल देगा। That is what this tablet is. So intrauterine life में ही जब भी हो रहा है, so in that case it is going to happen. Okay, so varieties of malformations occur in the vagina. See कितना लिस्ट आ रहा है, राइट right? वो दवाई के कारण से कई प्रॉब्लम्स होने का चांसेस होता है। एडिनोसिस, एडेन का मतलब है ग्लैंड, तो ये ग्लैंड क्या होता है, वही जो एंडोमेट्रियम में ग्लैंड्स होते हैं ना, सर्विक्स में भी ग्लैंड्स होते हैं। ग्लैंड्स का मतलब है वहां पर थोड़ा सा गीला करने के लिए कुछ फ्लूइड निकालते हैं ना, so that is a gland. So adenosis का मीनिंग है वहीं पर जो ग्लैंड है अबनॉर्मल साइज में बढ़ते हैं, it is not a cancer actually. Benign मैंने it's a benign one, benign means it is like cancer नहीं है, बट बात है उसका साइज नॉर्मल से बड़ा रहता है ग्लैंड का। But adenocarcinoma, adeno again I told you this one is a gland, so वहां पर क्या होता है, कार्सिनोमा मींस कैंसर बनने का चांसेस होते हैं एंडोमेट्रियम पे, राइट। सो ये दवाई के कारण से क्या होगा, एडिनोकार्सिनोमा भी बनेगा। सर्विक्स क्या होता है, कॉक्स कूम्ब सर्विक्स कहता है। What is that cock's comb? Okay, this is comb, right? ये देखो, this is called as a comb. ये कॉक क्यों है, कॉक का ये कोम्ब बड़ा रहता है हेड में, राइट। बट बात है मुर्गी को तो नहीं रहता है ना, तो इस प्रकार की वहां पर सर्विक्स में सेम, मतलब इस प्रकार की फ्लशी फ्लशी वहां पर दिखाने का चांसेस होता है। Okay, and cervical collar, इस लाइक कॉलर का जैसे है ना, तो उस प्रकार की शेप में भी मांस वहीं पर उठा रहेगा। एंड यूट्रस की क्या होगा, hypoplasia. Hypo again plasia means वो ग्रोथ पूरा कम हो गया, मतलब वो जो सेल्स डिवीजन जो होते हैं वो कम हो जाते हैं, हाइपोप्लेशिया होने का चांसेस होते हैं। And T shaped cavity, okay cavity क्या होता है, जो यूट्रस की जो कैविटी होता है वो इस प्रकार की टी शेप में बन जाता है। This is a fallopian tube and I have a picture, later I will show you that what is the T shaped this thing is. T shaped cavity बनेगा, यूट्राइन कैविटी बनेगा। And uterine synechiae, what is that synechiae means, it is nothing but adhesions कहते हैं।
Adhesions. What is this adhesions? Adhesions माने चिपक जाना। यहाँ से जो ग्लू ऐसे लगे चिपक जाता है ना, तो उस प्रकार की वो चिपक जाने का जो होता है यूट्राइन सिनेकिया भी हो सकता है। सो so, जब चिपक जाता है तो बच्चे कैसे बड़े होगा, तो कहीं से कहीं रास्ता होना चाहिए ना जाइगोट वगैरह आके उसमें बढ़ने के लिए, फर्टिलाइज होके आने के लिए, है ना। सो सिनेकिया में तो there are chances for no pregnancy. And fallopian tube cornual budding. So cornua में क्या होगा, वो धीरे धीरे यहाँ पर कुछ बडिंग अलग प्रकार होने का चांसेस होते हैं और फिम्ब्रिया भी गड़बड़ होने का चांसेस होता है। So these and all will occur with a D E S related abnormality. So actually saying um, abortion unless and until patient को uh, according to the M, uh, M T P Act उसकी प्रकार के जाएंगे, that is safe and sound. Uh, unnecessary taking drugs uh, नहीं करना है, तो it is and all should be pre-planned. So actually religious base में भी वो एक पाप होती है, तो अंदर हो बाहर हो तो वो बच्चे को मर्डर करने के बराबर होते हैं। So this stilbestrol still I have seen patients taking it abortion करने में, बट बात ये है it it really leads to I mean unhealthy habit and ultimately fetus जब भी ग्रो होता है उस समय में भी प्रॉब्लम होने का चांसेस होते हैं। So it is only intrauterine life में फर्स्ट थ्री मंथ्स होती है प्रेगनेंसी का समय पे, तो बहुत केयरफुल होना चाहिए। Okay, so this is the modified one. As I told you earlier, that is seven classes होती है, nineteen eighty-eight में दिया, but this is a modified uh, American Fertility Society uh, classification में what did they do is lateral fusion के बारे में भी बताया गया था। I mean this was discussed in the earlier one, but now they have included a vaginal and the tubal and urinary tract anomalies also in that. Hence, it was a requirement for them to modify it. There are four classes on this basis. Uh, dysgenesis, okay, dis, dis का दो मीनिंग होता है, एक पेन भी होता है, बट यहाँ पर डिस का मीनिंग ये गलत है। This is a defect. Genesis means, as I told you, formation और development. So defect in the development of the mullerian ducts. Mullerian duct बनते समय में ही कोई प्रॉब्लम हो गया, so that uh, comes under the class one. So it includes the agenesis of the uterus and the vagina. So look at this one. Okay, uterus है ही नहीं, कभी कभी वहां पर रहता ही नहीं है। Okay, and even the cervix and this thing is not present. Look at this one. Uterus है यहाँ पर, बट बात है वेजाइना नहीं है, सर्विक्स भी नहीं है, राइट? यहाँ पर दोनों नहीं है कंप्लीटली, यूट्रस बस है, यहाँ पर सर्विक्स है बट यहाँ पर सर्विक्स भी नहीं। So this occurs in the syndrome called as a Mayer Rokitansky Kuster Hauser syndrome कहता है। ये सिंड्रोम में क्या होता है, कभी कभी कॉज सिम्टम्स पता नहीं चलता है, उसका जेनेटिक बेस भी हो सकता है, एंडोक्राइनल भी हो सकता है, मेटाबॉलिक हो सकता है। So so what happens is, I have known one case जहां पर मींस somewhere in the south only. So ये symptoms के साथ उनके पास right kidney तो है ही नहीं था, and जो left kidney है वो hypertrophy हो गया है। Look at this one, no urethral orifice, okay, and uh, rudimentary fallopian tube भी रहता है। रूडिमेंट्री मतलब इनिशियल जहां पर स्टार्ट होती है तो वहीं से वैसे ही बना रहा है और उसके बाद वो कुछ uh, निकला नहीं है, right. So this is what happens in this one syndrome is. Okay, the main treatments are it's non surgical, बिना सर्जरी से करना है, प्रेशर देना पड़ेगा पेरिनियम पे। ऑलरेडी मीन्स मेंसेस आते समय में प्रेशर तो बढ़ेगा, ब्लीडिंग अक्यूमुलेट हो जाएगा, तो वो प्रोट्रूड होने का चांसेस होता है। एक्टिव डायलिटेशंस और पैसिव डायलिटेशंस, कैथेटर का सॉरी कैथेटर भी डाल सकते हैं, otherwise they can use your dilators also can be done with that. And surgical is McIndoe operation कहता है। Let me know about what it is. Actually, we don't know. We, I mean, it is not necessary for us to know about it in detail, but still we need to know what it is. यहाँ पर क्या होता है, देखो यहाँ पर उसको काट रहे हैं, काटने के पहले क्या करेगा, एक पाउच बना देगा, स्किन ग्राफ्ट बना देगा। ये स्किन ग्राफ्ट है, स्किन है, ये कहाँ से लिया जाएगा, mostly they take it from the thigh, otherwise in the abdomen where it is going to be very easy to remove the epidermis वाला जो स्किन है उसके ऊपर कवर करने के बाद they insert that, okay. And यहाँ पर देखो स्पेस, देखो यहाँ पर यूट्रस है ही नहीं और वेजाइना भी नहीं है, so they make it a protrude in between like rectum और इसके बीच में स्पेस बना के वो करेगा। This is not necessary at all. So people go for adoption only in India, but in Western countries it is being used. And there is something called as a Williams vaginoplasty is also almost vagina का जो रिपेयर है। So look at this procedure. यहाँ पर जो है यूरिथ्रा को जो कैथेटर डाल के यूरिन खाली करके रखा है, they are making an incision over here and uh, they are making a U-shaped incision type उसको बना दे रहा है। Okay, so what happens is this vestibule के आसपास में, okay, the mostly in the pouch of uh, vestibule means this is a one, the whole one is called as a vestibule. Labia minora का बीच में जो होता है, राइट। सो ये मोस्टली अपर पार्ट में यू शेप में इंसिशन लगा दिया, वो धीरे धीरे वो uh, खुलने का चांसेस होता है। And the class two is a disorder of a vertical fusion of mullerian ducts. So mullerian ducts जो ऊपर जाती है तो क्या हो रहा है, ये वाला जो है वर्टिकल फ्यूजन में यहीं से कोई गड़बड़ है, ये वर्टिकल फ्यूजन में कहीं रास्ता में कुछ टूटा है। So let we have a look at this one. So so again what happens is a transverse vaginal septum बन जाएगा and the cervical agenesis. Transverse का मीनिंग क्या होता है, जैसे I'll show you, wait. So this is a pic, यहाँ पर ये देखो transverse septum, transverse vaginal septum, okay. It is like this is a vertical one, right? ये वर्टिकल नहीं है बट यहाँ पर उसको ये है, it is a transverse one.
And cervical agenesis, देखो सर्विक्स में यहाँ पर एजेनेसिस हो गया और डिसजेनेसिस मतलब डिसजेनेसिस मतलब बन तो गया है बट फिर भी it is not in the proper way. Okay, so what is this hematometra? As I told you, जो तेरह चौदह साल हो गया है तो बच्चे को मेंसेस आती है ना, तो मेंसेस आते समय में एंडोमेट्रियम से जब आती है यहीं पर रुक जाती है। सो, इसमें एंडोमेट्रियम में मतलब this inside the uterine cavity है, that is called as hematometra. Hemat means it is a bleeding, metra means it is metrium, means inner part of inner lining of the endometrium का अंदर में रख जाता है। So here what happens is, look at this one, hematometra, right? यहाँ पर ब्लीडिंग होते होते यहाँ पर बाहर आता है। I have seen one case like this. यहाँ पर उसको जो पूरा है, जो हाइमन है पूरा प्रोट्रूड हो रहा था, बट उसका अचानक इतना स्वेलिंग क्यों बढ़ रहा है, क्योंकि पेन होगा ना उस समय में। So hematocolpos, colpos means it is nothing but a vagina कहता है, sometimes it is called as a womb also. Okay, so hematocolpos कहते हैं। इम्परफोरेट वेजाइना, इम्परफोरेट मींस छेद है ही नहीं। Okay, there should be a hole isn't it? So तभी तो मेंसेस आती है ना बाहर आने का, बट बात इम्परफोरेट यहाँ पर वेजाइना है, so in that case it is not been. So class three is disorders of lateral fusion of mullerian ducts. Lateral में कहीं से वो फ्यूज हो गया है। So how it is? So it is asymmetric. Symmetric का मीनिंग क्या होता है? जैसे हम एक एक किताब खोलेंगे दोनों प्रकार के इक्वल होता है, है ना, यहाँ भी सही था यहाँ भी इक्वल, बट एक बड़ा एक छोटा रहेगा, that is called as an asymmetric. तो यहाँ पर ये सिमेट्रिक में यूनिकॉर्नुएट होता है, that is a single corn horn है यूट्रस का विद वन फेलोपियन ट्यूब होता है। बट सिमेट्रिक ये सब हम लोग पढ़ लिया है, इसलिए हम लिस्ट आउट बस कर रहे हैं। Didephys uterus क्या होता है? It is double uterus. Delphic means it is womb, two uterus two cervix two vagina होती है। सेप्टेट का मतलब पार्टीशन होती है, सेप्टम बीच में होती है, और वेजाइनल सेप्टम का मतलब ये ट्रांसवर्स सेप्टम होती है। ओके, ट्रांसवर्स, तो वेजाइना को सर्विक्स को रास्ता पूरा कट गया है, राइट, it's septum होती है। बाइकॉर्नुएट मतलब it is two uterine cavities रहेगी, बट समटाइम्स टू सर्विक्स भी रहेगी। और unicornuate का मतलब it is a single corn of the uterus. And T shaped uterus is something like that. See look at this one, this is a T T shaped uterus है। देखो कैविटी का जगह है ही नहीं, तो कहाँ प्रेगनेंसी इसमें हो पाएगा। क्लास फोर में क्या होता है? It is unusual configuration of a vertical और लैटरल फ्यूजन डिफेक्ट है। सो, इस पे मोस्टली आइसोलेटेड वेजिनल हाइपोप्लेसिया, तो वेजाइना में क्या होगा, हाइपो मीन्स वहां पर उसको मल्टीप्लिकेशन uh, सेल्स होता ही नहीं है, तो अल्टीमेटली it is vagina में प्रॉब्लम, कमजोरी। So vaginoplasty has to be done. Okay, so what are the clinical manifestations, ऐसे कैसे पहचानेंगे यूट्राइन मालफॉर्मेशंस पे?
ये एक्चुअली कोई भी पेशेंट आता है, ये थोड़ी आएगा हाँ मेरे को uterine malformations, पता नहीं चलता है। जब तक जरूरत है तब तक करेगा नहीं। तेरह साल चौदह साल हो गया तो मेंसेस आती है तभी किसी किसी को प्रॉब्लम होती है, तब वो प्रॉब्लम है तभी आएगा, तभी उसमें पता चलेगा। सो समटाइम्स गायनोकोलॉजिकल और ऑब्स्टेट्रिकल दोनों में पता चल जाती है। सो गायनोकोलॉजिकल में कभी पेशेंट्स आती है इनफर्टिलिटी के कॉज में, हो गया बच्चा नहीं हुआ है, आया है तो जांच करने में उसमें एक ये प्रॉब्लम क्या होता है, यूट्रस सही सलामत है क्या, वो समय में चेक करते समय में पता चलेगा this is an abnormal. Actually ये डायग्नोसिस क्या है, ये रेट्रो रेट्रोवर्टेड है, मींस लाइक पीछे पीछे uh, मतलब पता नहीं चलेगा। It will be done only when there is a need. Okay, dyspareunia, it is painful intercourse होती है तो तभी पता चलेगा हो might be that is a vaginal septum. So किसी किसी का यूजुअली um, टेयर हो जाता है, so there are cases they come and have a suturing also in that case, so तभी पता चलेगा। Dysmenorrhoea, dys means here it is pain. Okay, men माने it is menses and orrhoea माने it is a discharge. So ये कब होता है, bicornuate uterus में बहुत ही पेनफुल ब्लीडिंग होने लगता है। And cryptomenorrhoea, crypto means it is hidden है, और मेनो माने it is menses and orrhoea माने it is discharge. So ये pent up menstrual blood in the rudimentary horn. So वहीं पर जहां पर ब्लीडिंग है, हमने हेमाटोमेट्रो पढ़ा था, तो वहीं पर वो रुक जाती है। This is called as a cryptomenorrhoea. पता ही नहीं चलता, बाहर आएगा तभी तो पता चलेगा ब्लीडिंग हो रहा है करके ना, तो अंदर ही अंदर ब्लीडिंग हो रहा है तो कैसे पता चलेगा। मेनोरेजिया, मेनो माना same thing, it is a menses और ये माना डिस्चार्ज, मींस नॉर्मल से बढ़कर जो ब्लीडिंग होती है तो उसी को बोलते हैं मेनोरेजिया। ये क्यों होता है, bicornuate uterus होता है, दो यूट्रस है, सो एंडोमेट्रियम में भी बड़ा होगा, है ना, तो एरिया सरफेस एरिया जो बड़ा होने के कारण से क्या होगा, उनका ब्लीडिंग ज्यादा तरह से होने लगेगा। सो, इस कंप्लेंट के साथ जब पेशेंट्स आते हैं गायनेकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स में, तभी इन्वेस्टिगेशन करेंगे, तभी ये पता चलेगा हाँ this patient has a uterine malformations. So obstetrical में कब पता चलेगा, मिड ट्राइमेस्टर अबॉर्शन। अबॉर्शन क्या होता है, ट्वेंटी वीक्स नहीं तो twenty to twenty eight weeks के पहले जब भी बच्चा गिर जाती है उसको अबॉर्शन कहता है, राइट। मिड ट्राइमेस्टर मतलब जो सेकेंड ट्राइमेस्टर में जो होता है उसी का प्रॉबेबली uh, अबॉर्शन हो रहा है, बार बार हो रहा है, तो डॉक्टर ने क्या करेगा, बोलेगा ओके जाओ एच एस जी इस प्रकार की वो एक टेस्ट करके आना करके बोलेगा। Thus I told you, I description में डालूंगी again. This is a simple procedure. Vagina में एक कैथेटर डालेगा, एक मेडिसिन uh, दे देगा, वो मेडिसिन डालने के बाद तुरंत एक्सरे लेके देखेगा, वो रास्ता ओवरी uh, से लेकर वेजाना तक सही है नहीं है चेक करेगा।
Cornual pregnancy, in case cornua में आ, जो फेलोपियन ट्यूब और जो यूट्रस ज्वाइन कर रहा है वहीं पर कभी कभी प्रेगनेंसी हो जा रहा है, वो बाहर अंदर यूट्रस में नहीं आ पा रहा है, वहीं से जब बढ़ने लगता है सोलह सप्ताह तक वहीं पर फट जाएगा, तो फट जाएगा पेशेंट को क्या होगा, इंटरनल ब्लीडिंग, अगेन दौड़ के आ जाएगा, भर्ती होगा तभी पता चलेगा, एक्सरे करके देखेंगे नहीं तो कुछ भी अल्ट्रासाउंड करके देखेंगे तभी पता चलेगा वहां पर प्रेगनेंसी था। सिक्सटीन वीक्स मतलब लगभग मान के चलो तीन से चार महीना तक उसमें अबॉर्शन होने का है, तो उसी समय में पता चलेंगे। प्रीटर्म लेबर, लेबर कब होती है? मोस्टली जो थर्टी सेवन वीक्स के बाद जो होता है तो उसी को more than thirty seven, thirty seven plus zero days, so जब भी होगा तभी ये लेबर कहते हैं, बट उसके पहले जब डिलीवरी हो रहा है ये क्यों हो रहा है करके चेक करेंगे तभी भी पता चल जाएगा। I U G R, intrauterine growth retardation, बच्चे को हो सकता है उसको बहुत कमजोर है और हो सकता है क्यों बढ़ी नहीं रहे है, कभी कुछ प्रॉब्लम हो सकता है ना, तो उसका बेसिस में भी पता कर सकता है। I U D, intrauterine death, ये कहाँ पर होगा? B O H, bad obstetrical history होता है ना, बैड ऑब्स्टेट्रिकल हिस्ट्री होता है। सो, उस समय में क्या करेगा ये आई यू डी अंदर ही आ, बच्चे मरते मरते मतलब दो दो तीन बच्चे जो अबॉर्शन कंटिन्यूसली होते हैं उसको बोलते हैं bad obstetrical history. In that cases I U D है ना, इंट्रायूटेराइन डेथ ही तो है वो पे। So in that cases they usually do this one, I mean they will check it out. हाँ ये भी एक कॉज हो सकता है, ये चेक करेगा। ऑब्स्ट्रक्टेड लेबर भी हो सकता है, डिलीवरी होते समय में बच्चा पैदा नहीं हो रहा है, मतलब अठारह घंटा में पूरा पूरा डिलीवरी होना चाहिए, पेन से लेकर प्लासेंटा रिमूव होने तक, तभी तक पता नहीं चल रहा है, इसको हो सकता है वो bicornuate uterus हो, तो इसलिए ऑब्स्ट्रक्टेड लेबर है। रिटेन्ड प्लासेंटा, रिटेन्ड का मतलब रुक गया प्लासेंटा, तो तीस मिनट के अंदर में डिलीवरी होना चाहिए है ना, बेबी बॉर्न होने के बाद उसके आधा घंटा के अंदर में उसको निकलना चाहिए, बट इन केस वो नहीं निकल रहा है, there is a retained placenta, P P H होने का चांसेस होता है। हो सकता है वो प्लासेंटा वो सेप्टम के ऊपर है, ओके, जैसे this is a septum है, है ना, यूट्रस है, ये फेलोपियन ट्यूब है, this is uterus, okay. So ये सेप्टम के ऊपर यहीं पर प्लासेंटा हो, so so in that case ये निकलते समय में पता चल जाएगा। So mostly manual removal of placenta में होगा। सो डायग्नोसिस, कैसे कैसे इसको डायग्नोज कर सकते हैं? पीवी एग्जामिनेशन का थ्रू पीवी करके देखेंगे, सेप्टेट वेजाइना, अरे सेप्टम लग रहा है, दो उंगली के बीच में एक सेप्टम मास दिख रहा है, डबल सर्विक्स भी हो जाए। पासिंग the uterine sound और टू सेपरेट कैविटीज पता चल जाएगा। देखो the uterine sound है जो इंस्ट्रूमेंट है, ओके, this instruments हम what is this instrument, instrument actually क्या है, this instrument is done to measure the length of the uterus. तो उसी समय में पता चलेगा अरे uh, ये तो दो दो लग रहा है, वहां पर फील होगा, ओके।
And uterine curettage, curettage कब करते हैं? Usually D and C, D and E, dilatation and curettage और डायलिटेशन एंड इवैक्यूएशन होता है, तब ये क्या करेगा, ये क्यूरेट है, ये क्यूरेट में क्या करेगा, वहीं पर जो भी product of conception, okay, product of conception, what is this conception is pregnancy का रिलेटेड जो भी प्रोडक्ट्स होती है उसको पूरा यूट्राइन क्यूरेट के साथ उसको निकाल देता है। सो इन that case ये वाला जो पता चलेगा वहां पर स्पेस कम होगा कैविटी पे, तो in that case you can be able to find it out. Manual removal of placenta, हाथ लगा के देखेंगे, so in that case we will be able to identify, यहाँ पर हो सकते हैं यहाँ सेप्टम हो ना तो डबल सर्विक्स हो, तो in that way you will be able to identify. Caesarean section open करते समय में there is also chances, so we can see. Hysterography, so usually hysterography and all is extra procedure. Infertility हो रहा है है ना, तो हो गया तीस साल पैंतीस साल हो गया, तो लोग क्या करेगा, बच्चा क्यों नहीं हो रहा है करके आके जांच करते समय में सबसे पहले जो टेस्ट है एच एस जी कहता है, that is hystero salpingography, वो पूरा चेक किया जाएगा फेलोपियन ट्यूब वगैरह। So this is hysterography. So as I told you, जो देखो एक कसको स्पेकुलम लगा देते हैं, लगाने के बाद ये जो है हिस्ट्रोस्कोप है, सो इलेक्ट्रिक लाइट इलेक्ट्रिक के साथ ये कनेक्टेड, देखो ये सीधा डाल रहा है, डालने के बाद they send some opaque injection sort of, and ये पूरा पूरा इसमें यूट्रस में पूरा पहुंचने के बाद then they take an x-ray, then we can be able to identify. This is called as a hysterography. Graphy is a recording of that. Hysteroscopy is also somewhat same, scope मतलब टेलीस्कोप को जैसा है, सीधा डाल के उसमें डायरेक्टली चेक किया जाएगा और यहाँ पर से आइज लगा के देखेंगे तो पता चल जाएगा वहां पर क्या प्रॉब्लम क्या नहीं है। लैप्रोस्कोपी का मीनिंग है, laparoscopy is, laparo means abdomen है, अब्डोमेन का थ्रू यहाँ पर छेद लगा के लाइट लगा कर यहाँ देख रहे देखो, so we will be able to identify identify any problem है क्या। मोस्टली लैप्रोस्कोपी हिस्ट्रोस्कोपी का पहला ऑप्शन है because that is invasive, वो भी है, but not through the skin but at least through the vaginal this thing, but this is invasive procedure है, एब्डोमेन के थ्रू पोर करके जाना पड़ेगा, है ना। सो अल्ट्रासोनोग्राफी वेजिनल प्रोब है, so this is what this thing is, so they will be able to identify what are the things are. ये पूरा यहाँ पर दिखाई देगा कहाँ पर क्या प्रॉब्लम हो रहा है। और magnetic resonance imaging, this is not in first come procedure actually, ये वाला जो है लास्ट में लेके जाता है, maybe it's not because it is costly or something like that, but it is has a clear and a perfect uh, uh, diagnosis. Uh, so this is also they go for the pelvic assessment, कहीं कुछ problem हो रहा है क्या करके देखेंगे तभी अब उसमें पता चल जाएगा। And diagnosis में जब भी करते हैं, as I told you that uh, The syndrome is there, right, genetic syndrome उसमें मिला रहेगा। सो, इसीलिए हमको वो कोलाका से तीन होते हैं ना, डाइजेस्टिव सिस्टम भी निकलती है और नेफ्रो नेफ्रिक मतलब रीनल सिस्टम भी निकलती है। सो, सब चेक करने के लिए so this is also involve. So वो वाला जो सिंड्रोम फाइंड आउट करने के लिए रीनल ट्रैक्ट की कोई भी अबनॉर्मलिटी वो चेक करना पड़ेगा एंड the skeletal abnormality भी चेक करना पड़ेगा। It's only because these are related to the Mullerian abnormality. Finally, the treatment. Treatment is not necessary unless and until it is required. Um, जबरदस्ती पेशेंट को ऑपरेशन करने के कोई ये फायदा नहीं है, but even in other like sometimes bicornuate uterus हो गया, कहीं भी uh, उसको अच्छे से uh, मतलब स्पेस बन गया प्रेगनेंसी का तो बनते रहेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक बार बन गया so it's it gives a space. But बात यह है प्रेगनेंसी uh, नहीं हो पा रहा है, इनफर्टिलिटी है, कुछ और प्रॉब्लम है, in that case only it is to be done. Suppose caesarean section कर रहे हैं, rudimentary horn should be excised. So this is a rudimentary horn, right? So ये वाला जो है एक्साइज करना पड़ेगा, this is unnecessary. देखो यहाँ से इसको कनेक्शन है ही नहीं। सो रूडिमेंट्री मीन्स इनिशियली यहाँ से स्टार्ट किया बट बाद यहाँ पर बीच में सेप्टम बन गया, I mean so it's it's non communicate हो गया, ultimately it has to be removed. Unification operation for the bicornuate और the septate uterus. So unification मतलब जोड़ना है। So there are methods like this. So look at this one. So यहाँ पर कटा जा रहा है, so ये मांस को उठाने के बाद ये जोड़ा जा रहा है ना। So they remove, they uh, make a uh, slides and they stitch it over there. See, look at this one. The fundus becomes in a normal way, right? So they remove the extra part and other things, everything totally together, and they join together. So this is what unification. Unification means a single बना देते हैं, double वाला को पूरा हटाकर they make a single one. Metroplasty. Metro means it is metrium. Okay, metrium means it is inner part of the uterus. Uh, means myometrium, I mean uh, endometrium, myometrium, perimetrium होते हैं। तो metroplasty means uterus के ही plasty माने it is repair. Okay, so uh, for a didelphic uterus में करता है ये। Abdominal metroplasty भी होता है। Abdominal metroplasty में like नाम बस डिफरेंट है। देखो स्ट्रासमैन, जोन्स, जोन्स इस प्रकार की है। इंसिशन ऑफ the septum के लिए टॉमकिंस, इस प्रकार की नाम बस डिफरेंट है, बट बात यह है कुछ टेक्निक्स अंदर होगा। But again abdominal metroplasty is through the abdominal incision करके उसको किया जाता है। So so this is what the Jones metroplasty है। So look at this one. So they have remove the main part and excise किया जा रहा है, उसके बाद उसको जोड़ रहा है and then they have finished it off and ultimately it forms like this. And Tompkins होता है सेम, वो सेप्टम का पूरा बीच में यहाँ से फटा निकालने के बाद they repair and complete and finish it off. So this is abdominal one. And hysteroscopy, hysteroscopy metroplasty. Hysteroscopy मतलब हिस्ट्रोस्कोप करते करते मतलब जो नीचे से एक स्कोप हिस्ट्रोस्कोप लगा के उसके बाद उसके साथ भी कर सकते हैं। ये ये ज़्यादा से अच्छा है क्योंकि अब उसके बाद नॉर्मल वेजनल डिलीवरी भी ट्राई कर सकता है, अदरवाइज बाकी इसमें चांसेस है प्रॉब्लम होने का। So they go for cesarean section only. Okay, what are the nursing interventions? As such, we can't do anything because it is a malformations. सबसे पहले साइकोलॉजिकल सपोर्ट का अलावा हम कुछ नहीं कर सकते उसके लिए। पेशेंट जब भी O P D आता है, we have to support her. So in case कोई प्रॉब्लम है then we are suppose to do. In case surgery हो रहा है, ओके, इन केस सर्जरी हो रहा है, because surgery is also a recommendation for this one unless and until it is necessary. So informed consent लेना important है, very very important is informed consent. Um, doctors won't have much time to have a, a check at that one. So हमारा responsibility है सबसे पहले उसको informed consent लिया क्या है। Usually doctors are supposed to take that because they will explain the procedure and they has to. But thing is, you have to make sure it is being got it or not. That is the main responsibility of a nurse. Again antibiotic देना और analgesic देना वो एक घंटा का पहले, procedure का पहले, that is also a part of it. And uh, again operation जाके आने के बाद तो post operative care है, so routinely that has to be maintained. So know better, care better. Thank you for watching. This is from Selsams.